मरकुस रचित सुसमचार नवा अध्याय वैसा चमकने लगा और यहां तक अती उजवल हुआ कि प्रत्वी पर कोई धोभी भी वैसा उजवल नहीं कर सकता और उन्हें मुसा के साथ एलिया दिखाई दिया और वे ईशु के साथ बातने करते थे इस पर पत्रस्त ने ईशु से कहा हे रबी हमारा यहां रहना अच्छा है इसलिए हम तीन मंडब बनाएं एक तेरे लिए एक मुसा के लिए और एक एलिया के लिए क्योंकि वे न जानता था कि क्या उत्तर दे इसलिए कि वे बहुत डर गए थे तब एक बादल ने उन्हें च्छा लिया और उस बादल में से यह शब्द निकला कि यह मेरा प्रिय पुत्र है उसकी सुनो तब उन्होंने एक आएक चारों और द्रस्टी की और ईश्यू को छोड़ अपने साथ और किसी को न देखा पहाड से उतरते हुए उसने उन्हें आग्या दी कि जब तक मनुष का पुत्र मरे हुँ में से जी न उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है वह किसी से न कहना उन्होंने इस बात को स्मरण रखा और आपस में वाद विवाद करने लगे कि मरे हुँ में से जी उठने का क्या अर्थ है और उन्होंने उससे पूछा शास्त्री क्यों कहते हैं कि एलिया का पहले आना अवश्य है उसने उन्हें उत्तर दिया कि एलिया सचमुच पहले आकर सब कुछ सुधारेगा परंतु मनुष के पुत्र के विश्य में यह क्यों लिखा है कि वे बहुत दुख उठाएगा और तुछ गिना जाएगा परंतु मैं तुमसे कहता हूँ कि एलिया तो आ चुका और जैसा उसके विश्य में लिखा है उन्होंने जो कुछ चाहा उसके साथ किया और जब वे चेलों के पास आया तो देखा कि उनके चारों ओर बड़ी भीड लगी है और शास्त्री उनके साथ विवाद कर रहे हैं और उसे देखते ही सब बहुती आश्यर करने लगे और उसकी ओर दौड कर उसे नमस्कार किया उसने उनसे पूछा तुम इनसे क्या विवाद कर रहे हो भीड मेंसे एक ने उसे उत्तर दिया कि हे गुरू मैं अपने पुत्र को जिसमें गूंगी आत्मा समाई है तेरे पास लाया था जहां कहीं वे उसे पकड़ती है वहीं पटक देती है और वे मुह में फेन भर लाता मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा और कब तक तुम्हारी सहूंगा उसे मेरे पास लाओ तबे उसे उसके पास ले आया और जब उसने उसे देखा तो उस आत्मा ने तुरम तुसे मरोड़ा और वे भूमी पर गिरा और मुह से फेन भाते हुए लोटने लगा। उसने उसके पिता से पूछा कि इसकी यह दशा कब से है। उसने कहा बच्छपन से। उसने इसे नाश करने के लिए कभी आग और कभी पानी में गिराया। परन्तु यदी तु कुछ कर सके तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर। ईश्यों ने उससे कहा के प्रभू मैं विश्वास करता हूँ, मेरे अविश्वास का उपाय कर। जब ईश्यों ने देखा कि लोग दोड़ कर भीड लगा रहे हैं, तो उसने अशुद आत्मा को यह कह कर नाटा, कि हे गूंगी और भहीरी आत्मा, मैं तुझे आग्या देता हूँ, उसमें से नि परंतु ईश्यों ने उसका हाथ पकड़के उसे उठाया, और वे खड़ा हो गया। जब वे घर में आया, तो उसके चेलों ने एकांत में उससे पूछा, हम उसे क्यों न निकाल सके। उसने उनसे कहा, कि यह जाती, बिना प्रार्थना, किसी और उपाय से निकल नहीं सकती फिर वे वहां से चले और गलील में होकर जा रहे थे, और वे नहीं चाहता था कि कोई जाने, क्योंकि वे अपने चेलों को उपदेश देता और उनसे कहता था, कि मनुश का पुत्र मनुश्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा, और वे उससे मार डालेंगे, और वे मरने कि तीन दिन बाद जी उठेगा पर यह बात उनकी समझ में नहीं आई और वे उससे पूशने से डरते थे फिर वे कफरनहूम में आए और घर में आकर उसने उनसे पूछा कि रास्ते में तुम किस बात पर विवाद करते थे वे चुप रहे क्योंकि मार्ग में उन्होंने आप और सब का सेवक बने और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में ख़़ा किया और उसे गोद में लेकर उनसे कहा जो कोई मेरे नाम से ऐसे बालकों में से किसी एक को भी ग्रहन करता है वे मुझे ग्रहन करता है और जो कोई मुझे ग्रहन करता वे मुझे नहीं बरन मेरे भे किright गें कि वे हमारे पीछे नहीं हो लेता था येशु ने कहा उसको मत मना करो कियोंकि ऐसा कोई नहीं जो मेरे नाम से सामर्थ का काम करे और जल्दी से मुझे बुरा कह सके क्योंकि जो हमारे विरोध में नहीं वे हमारी और है जो कोई एक अटोरा पानी तुम्हे इसलिए पिलाए कि तुम मसीह के हो, तो मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वह अपना प्रतिफल किसी रीती से नखोएगा पर जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर विश्वास करते हैं, किसी को ठोकर खिलाए, तो उसके लिए भला यह है कि एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वह समुद में डाल दिया जाए यदि तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए, तो उससे काट डाल, तुंडा होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ रहते हुए नरक के बीच उस आग में डाला जाए, जो कभी बुझने की नहीं और यदि तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए, तो उससे काट डाल, लंगला होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है कि दो पाउं रहते हुए नरक में डाला जाए, जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं भुझती क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा, नमक अच्छा है, पर यदि नमक की नमकीनी जाती रहे, तो उससे किस से स्वादित करोगे, अपने में नमक रखो, और आपस में मेल मिलाप से रखो।